shri krishna leela के चिंतन में प्रलंबा सब उद्धार। यद्यपि प्रलंब ने वेश का अनुकरण करने में कोई कसर नहीं की, बाह्य दृष्टि में वह सचमुच गोप शिशु के रूप में ही परिणित हो गया। श्री कृष्ण संग से दिन भर के लिए चंचित हुए। घर में अभिभावकों द्वारा रुद्ध उस बालक की संपूर्ण मुद्राएं, चेष्टाएं सोच सोच कर उसने अपने में व्यक्त कर ली और यहाँ आकर इस समाज में मिश्रित होने के उद्देश्य से इसका ही आश्रय ले लेने की इच्छा से मैं इसमें हंसता हुआ प्रविष्ट भी हो गया। तथापि सर्वज्ञ सर्वविद श्री कृष्णचंद्र की आंखें तो उस पर पड़ ही गई और Leela विहारी ही तो ठहरे वे कैसे अनजान से बन गए और हंसकर बोले, अरे भैया तुमने देर क्यों कर दी रे? फिर भी बहुत सुंदर, तुम आ तो गए, ठीक खेलने की इच्छा करते ही। नील सुंदर के सलोने दृगों में प्रलंब का ये कृत्रिम सुंदर गोप शिशु रूप ही नहीं, इसके अंतराल में प्रतिष्ठित महाभयंकर असुर दे तथा इससे भी पूर्व जब वह विजय नामक गंधर्व के शीर में अधिष्ठित था, उस समय की घटना विजय गंधर्व की भावना सब कुछ प्रतिचित्तित हो उठा। ये शिशु नहीं पर लंबासुर अभी अभी तो निराश कंस सम्राट को क्रोध में भरकर आश्वासन दे आया है। घबराए नहीं प्रभु, क्या यह सामान्य गोप शिशु नहीं नष्ट होगा? अहो, सर्वविध्वंसी काल की महिमा बड़ी विचित्र है। हिमाचल को भी वह दग्ध कर देता है, उसके आश्रित नद नदी तड़ागों को भी वो सोख लेता है तथा इस अभिसंधि से ही वह इस समय यहाँ वन में आया है। रामकृष्ण दोनों को ही कंधों पर उठा करके शीघ्र मधुवन की सीमा में कंस के समीप ले जाएगा। सरथा भूल गया है मैं अपने अतीत के जीवन को। वह हूहू गंधर्व का पुत्र विजय था, कुसुम चयन करने आया था चित्ररथ वन में। यक्षपति कुबेर के शाप की बात उसे ज्ञात नहीं थी। जो भी मेरे इस उद्यान से पुष्प ग्रहण करेगा वह देव हो मानव हो कोई भी हो, असुर बन करके भूतल पर जन्म ग्रहण करेगा।
देव प्रेरित विजय ने अनजान में ही पुष्प चयन किया और देखते देखते ही गंधर्व पद से च्युत हो गए। अवश्य असुर देह में अभिनिविष्ट होने से पूर्व उसने कुबेर की शरण ले ली थी तथा ये वरदान भी वह प्राप्त कर चुका था। विनीत गंधर्व, चिंता मत करो, तुम विष्णु भक्त हो, तुम्हारी वृत्तियां शांत हैं। जाओ, द्वापर के अंत में श्री बलराम के हस्त कमलों से तुम्हें मुक्ति मिल जाएगी। भांडीर वन में जमुना पुलन पर भी प्रभु तुम्हारे अनादि संसरण को सदा के लिए शांत कर देंगे, तनिक भी इसमें संदेह नहीं है। पर इन बातों को अब उसे तनिक भी स्मृति नहीं रही है। किंतु जगत नियंता कैसे विस्मृत हो जाए? प्रलंब उनके दृष्टिपथ में आया, चाहे कितना भी भ्रांत होकर क्यों ना आया हो, मैं करुण वर्णालय प्रभु तो भ्रांत नहीं है। वे तो संपूर्ण अतीत अनागत को वर्तमान के रूप में ही नित्य देखते रहते हैं। इसलिए इस समय यदुवंश विभूषण प्रभु ने प्रलंब की मैत्री का अभिनंदन किया है। उसे इस असुर देह से निकाल करके दूर, बहुत दूर, प्रकृति के पार जो भी जाना है उन्हें प्रभु सर्वज्ञ जानी सब बाता, ताही मारबे कहे मन राता। करे सखा ता कहे सब जानी, मरी है खल एही विधि मन ठानी। अस्तु नील सुंदर ने विशु शिशु वेशधारी प्रलंब को स्नेह से आप्यायित करते हुए यहाँ तक कह दिया, मित्र, आज से तुम ही मेरे परम सुहृद हुए, तुम्हें मैं अपनी आंखों में ही रखूंगा। श्री दामा अब बलराम दादा का अनुसरण करें। प्रलंब आया है उन पर अपनी चातरी का विस्तार करने, जिनसे स्वयं विश्व सृष्टा ब्रह्मा में भी ज्ञान का संचार होता है। अतः वे मूढ़ समझ नहीं सका श्री कृष्णचंद्र की इस उक्ति का तात्पर्य। वह तो क्या समझे, स्वयं समीप में स्थित उनके अभिन्न स्वरूप साक्षात शीश अनंत देव श्री बलराम भी गंध नहीं पा सके कि क्यों आज अभी सहसा उनके अनुज अपने प्राण प्रतीक श्री दाम सखा को उनका अनुयायी बना दे रहे हैं।
तथा इससे पूर्व की दाऊ दादा कुछ पूर्व बैठे, कुछ पूछ बैठे, वह नवगत गोप बालक प्रलंब कुछ स्वीकृति या अस्वीकृति की मुद्रा भी प्रदर्शित कर सके। नील सुंदर का मेघ गंभीर सर सर्वत्र गूंज उठा। वे अनुभव कोत की क्रीड़ा नायक पुकार उठे, अरे भैया आओ, अब तो पहले हम लोग भली भांति बलाबल का निर्णय करके दो दलों में बढ़ जाएं और तब खेलें। सकल गोप टेरे जदुनाथा, क्रीड़ा रत बोले गही हाथा। अहो मित्र द्वै देव मिली साथा, खेल खेलिए हो सनाथा। बल वे सरिस आपने जानी, जुग जुग मिली आओ मन मानी। कहत की सुनाहो भैया की हीरी, अमर खेल खेलो बटी बीरी। द्वै द्वै है है आहू ऐसे, बल अरु अबल जानी के जैसे। सखा सिगरे निकट बोलत, साम तीन सौ वचन खेलत। सुनहु शिशु सब खेल छाड़हूँ, हो कहतु सोई खेल मारहूँ। क्या क्रीड़ा होगी ये घोषणा तो श्री कृष्णचंद्र ही कर देंगे। किसे अवकाश है कि वे पूछे। वहां तो नील सुंदर के इस आदेश के साथ ही आनंद की सहस्त्र सहस्त्र धाराएं उमड़ चली और गोप शिशु उसमें बहने लगे। कन्नू रे, भैया रे, तुमने हमारी मन चाही कर दी। इस उन्मादी साधुवाद के स्वर में सबने ही समर्थन किया। और तो क्या, स्तोक krishna भी जो सदा दलबंदी का प्रस्ताव आने पर भयभीत हो जाता, चीरने लगता, किलक उठा, ताल ठोक करके उसने भी अनुमोदन किया। फिर क्या था, सर्वसम्मति से गोप शिष्यों ने दल के अधिनायक का निर्णय किया। एक का नेतृत्व करेंगे बलराम और दूसरे का श्याम सुंदर। ये हो जाने पर कुछ तो स्वेच्छा से श्री कृष्णचंद्र के अनुयायी बन गए और कुछ श्री राम के। कुछ ने क्रीड़ा में विभाग करने के नियमों का अवलंबन लिया और उसके अनुसार विभक्त हुए। इसके अतिरिक्त शेष बालक विभाग कर देने का अधिकार भी अपने प्राण सखा कन्नू को ही दे देने का निश्चय कर उनकी ओर देखने लगे। और ये लो, आज श्री कृष्णचंद्र ने भी पता नहीं क्यों एक एक शिशु को इस क्रम से ही अपने पक्ष में लिया जो अपेक्षाकृत अपने प्रतिस्पर्धी से न्यून बलशाली है।
जो हो, श्री कृष्णचंद्र के मनो अभिलक्षित दो विभाग प्रस्तुत हो गए हैं। सुनत सखा सब अति हर्षाने, द्वैमुखिया करी सब बिलगाने, बीरी बाटी किनी है जूथा, राम कृष्ण है जूथप जूथा, एक बोर भे कन्हाई, एक बोर जू राम भैया। सखा प्रभु सबरे गनावतो, जुगल जुग जोरन लगावतो। आज के खेल में कौन किसका स्पर्धी है, ये निर्णय भी स्वयं ब्रजेंद्र नंदन ने ही कर दिया। श्री बलराम हुए शिशु छदमधारी प्रलंब के प्रतिस्पर्धी और स्वयं श्री कृष्णचंद्र ने अपने लिए वरण किया श्री दामा को। आज श्री दामा ही बुलावतो, राम और असुरी मिलावतो। अब श्री रामचंद्र जी ने क्रीड़ा का नाम एवं विवरण सबको सुना दिया। क्रीड़ा है हरिणा क्रीडन नामक। दो दो बालक हिरन की भांति चौकड़ी भरते हुए एक निर्दिष्ट स्थान की ओर चलेंगे। जो पहले उस लक्ष्य को स्पर्श कर लेगा वो विजेता होगा। फिर उस विजेता को वे पराजित बालक अपनी पीठ पर चढ़ा करके या तो मुख्य स्थान पर ले आए अथवा एक निर्दिष्ट स्थान तक पीठ पर चढ़ाए हुए ले जाए और ले आए। ये विवरण समाप्त होते ना होते गोप शिष्यों ने तो खेल आरंभ कर दिया। दो दो की अगणित जोड़ियां एक साथ उठ गई और फिर तो देखते ही योग्य है उन बालकों के द्वारा हरनों का अनुकरण। इस एक क्रीड़ा को ही उन सबों ने न जाने कितनी विविध रूपों में सजा दिया। जे जीते ते चढ़ी चले, हारे बहिसु ताही, एहि विधि क्रीड़ा रची तहा खेलत अति चित्त चाही। अधिनायक रामकृष्ण एवं उनके प्रतिस्पर्धी प्रलंब तथा श्रीदामा की बारी पीछे आएगी। अभी तो शिष्यों के उद्दाम कौतुक का प्रवाह है। वागवादिनी को भी उनके कंठ की ओट से अवसर मिल गया है। न जाने कैसी कैसी अद्भुत विचित्र एवं रसमयी प्रतिभावमयी तुर्कबंदियां की रचना कर वे शिशु अपने आंतरिक उल्लास को व्यक्त कर रहे हैं। आमन लागे धरी धरी नाम, को लेउ चंद को लेट सूर, को खजूर को लेहु बबूर। किंतु आप प्रलंब को तवरा है, कैसे इन दोनों को उठा कर ले भागो। फिर तो तत्क्षण ही अनंत ऐश्वर्य निकेतन ब्रजेंद्र नंदन के हतल पर भी उनकी ये त्वरा प्रतिचित्तित हो जाती है। वांछा कल्प तरु भी ही ठहरे थे। तुरंत बोल उठे, अच्छा श्री राम आओ तुम मेरे साथ, और ये मेरा नवीन मित्र होड़ बंध रहा है दाऊ दादा से। देखें जय किसकी होती है। सामने वह भांडीर का विशाल वृक्ष है ना, वहीं अवरोहण स्थान निर्दिष्ट हुआ विजेता की वहां तक तो देखो। इस स्थान से आरंभ करते हुए पीठ पर वहन करना होगा और फिर उस वट की शाखा का स्पर्श कर यहाँ इसी मुख्य स्थान पर लौटना है। भला अब चलो हम लोग चलें, और भैया तुम सब लोग भी परस्पर अपनी अपनी जोड़ी के साथ एक बार जमकर खेल लो। जो हारे सो लई चढ़ाई, बट भांडीर तीर ले जाई। ये कहते कहते ही उनके बिंब विडिंब अधरों का समित किंचित गंभीर हो उठा और वह देखो श्री धाम के साथ ही वह उछल पड़े। प्रलंब भी कूदा बलराम के साथ। अपने अपने प्रतिद्वंदियों के सहित वे अगणित शिशु भी चौकड़ी भरने लगे। कौन जान सकता है ब्रजेंद्र नंदन को गूढ़ अभिसंधि को। इधर तो कौतुक का आनंद उद्वेलित हो उठा और उधर नील सुंदर कालिया के सहस्त्र हनों को चूर्ण विचूर्ण कर करने वाले महामहेश्वर श्री श्री कृष्णचंद्र पराजय स्वीकार करने जा रहे हैं। वे तो करेंगे ही। उन्हें प्रलंब की पीठ पर बलराम को चढ़ाना जो है, केवल वे अकेले हारे हों सो नहीं, उनके दल का प्रत्येक शिशु ही पराजित हो गया। नेगे मारी टोल बल प्यारे, कमल नयन दिशी के सब हारे। और अब आगे जय हो लाल Leela बिहारी की अनंत ब्रह्मांड बांडी बांडोदर स्वयं भगवान ब्रजेंद्र नंदन पराजित होकर के विजेता श्री धाम को अपनी पीठ पर चढ़ा करके लिए जा रहे हैं भांडीर वट की ओर। साथ ही प्रलंब के पीठ पर आसीन है श्री बलराम एवं भद्रसेन वहन कर रहा है वृषभ को। इस प्रकार अन्य समस्त विजयी बालक भी अपने पराजित प्रतिद्वंदी शिशु की पीठ पर चढ़ के अनंत कोलाहल करते चले जा रहे हैं। तृण चरती हुई असंख्य गोराशि भी उनका अनुसरण कर रही है।
वाहत बहत ग्वाल हरि संगी, गोधन वियो चरत बन रंगी। बट भंडीर नाम है जासु, गे कृष्ण संगी ते आसु। श्री दामा को पीठी चढ़ाई, हरि ले चले आपो नर राई। अजित पराजय सुनी न काना, भक्त अधीन एक भगवाना। वृषभ नाम एक गोप अनुपा, भद्रसैनी तही बहस बहु बहर सुख रूपा। बलजो के ले चलियो पर लंबो, चलियो सीध नहीं करे विलंबो। श्री दामा हरि पर चढ़ी चले, को ठाकुर जो खेल में रले। बल पर लंब पर सोहत ऐसे, जो उपमा अब कहियत कैसे। बट बंढीर तीर लगी चढ़े, ले गए बाल के लिए रस चढ़े। इसके पश्चात तो कुछ क्षणों में ही बहुत सी घटनाएँ घटित हो गई। श्री कृष्णचंद्र एवं उनके दल के समस्त शिष्यों विजेताओं को पीठ पर धारण किए हुए और रोहन स्थान का स्पर्श कर पीछे की ओर लौट चले, किंतु प्रलंब नहीं लौटा, अपितु वह अवरोहण की सीमा से पार चला गया। इतनी देर साथ रहकर प्रलंब ने यह देख लिया था कि नंद नंदन का अपहरण उनके द्वारा संभव ही नहीं। इतना दुर्धर्ष है ये श्याम वरण शिशु, और इसलिए अत्यंत द्रुत वेग से केवल रोहिणी नंदन को ही ले भागने के उद्देश्य से वह आगे बढ़ गया। अवश्य ही कुछ पद बढ़ते ही उसे प्रतीत हुआ, ओह, इस बालक में तो सुमेरु पर्वत से भी अधिक भार है। इस शिशु वेश से तो मैं इसे वहन नहीं कर सकता। सचमुच बलराम के भार से उसकी गति रुद्ध हो चुकी थी। इस प्रकार बाध्य होकर वे तत्क्षण ही अपने सुबृहत असुर रूप में व्यक्त हो गया। उसका वह काला काला शरीर स्वर्ण आभूषणों से अलंकृत था और उस पर विराजित थी श्री बलराम की शुभ्र छटा। उन गौर सुंदर के सानिध्य से उस दैत्य की अद्भुत शोभा हुई। मानो विद्युत प्रभ मंडित मेघपूर्ण शर शशधर को धारण किए हुए हो। अब वह पृथ्वी पथ का परित्याग करके आकाश मार्ग में उठ चुका था। बड़े वेग से जा रहा था वह। उसकी आँखें प्रज्वलित अग्नि की भांति धक धक जल रही थी। उग्र दंत पंक्तियाँ मुंह तक पहुँची हुई थी। सिर पर अग्नि ज्वाला के समान ऊपर उठे हुए केश थे। हाथ पैर वलय से अलंकृत थे। सिर पर मुकुट शोभित था। कर्ण छिद्रों में कुंडल जगमगा रहे थे। इन आभूषणों से उसके काले शरीर पर एक विचित्र सी कांति फैली थी।
एक बार तो प्रलंब के इस महाभयंकर रूप को देख करके बलराम किंचित भयभीत से हो उठे और सहसा मुंह से निकल पड़ा, krishna अरे भैया रे, किंतु इस महामहिम को स्वरूप स्मृति होते कितनी देर लगती। वे Leela में प्रभु तुरंत अपने स्वरूप में स्थित हो गए। हाँ, बाह्य दृष्टि में इतना सा निमित्त अवश्य हुआ। अग्रज के द्वारा वह krishna krishna का आवाहन अनुज के कर्ण पुटों में जा पहुंचा था और अनुज ने भी अविलंब प्रत्युत्तर दिया था, सर्वात्मन संपूर्ण गोह पदार्थों में अत्यंत गोह स्वरूप होकर भी आप ये स्फुट मानव भाव का आलंबन क्यों कर रहे हैं? अमे आत्मन अपने स्वरूप का स्मरण करें आप, और फिर इस मानव भाव की ओट में ही इस दैत्य का विनाश कर दें। अग्रज ने वैसे के वैसे अपने छोटे भाई की बात मान ली। तुरंत उनकी स्वरूप बहुत निर्भयता उच्च हास्य के रूप में बाहर व्यक्त हो उठी और फिर रोष में भर गए थे प्रभु। अरे जैसे धन अपहरण कर चोर उसे लेकर भाग चले, इस प्रकार ये मुझे चुरा करके आकाश पथ में भाग रहा है। अच्छा, बस पलक गिरते न गिरते प्रलंब के सिर पर रोहिणी नंदन ने अपनी एक दृढ़ मुट्ठी की चोट लगा दी। पर उस मुट्ठी का वेग ऐसा था मानो सुरेंद्र ने किसी पर्वत पर वज्र प्रहार कर दिया हो। इसलिए इसका स्पर्श होते ही प्रलंब का सिर चूर्ण विचूर्ण हो गया, मुख से रक्त का प्रवाह फूट पड़ा। चेतना तो लुप्त हो ही चुकी थी, केवल एक महाभयंकर शब्द मात्र सिर का कचूमर निकल जाने के अनंतर भी ना जाने कैसे वह व्यक्त कर सका। पर इतने में ही उसका वह प्राण शून्य विकराल क्लेवर वृंदावन की उस पावन धरा पर गिर चुका था। मानो सचमुच हो सुरराज का वह वज्र प्रहार सफल हो गया हो और उससे आहत एक महान पर्वत ही धाराशायी हो गया हो। काना कुंवर को दृष्टि बचाई, असुर अवधि ते आगे जाई, अपने रूप ही आश्रित भयो।
तब ही अंबर लो चढ़ी गयो। ता छिन भयो भयानक भारी, पहरे कंचन भूषण कारी। ता पर संकर्षण अति सोहे, ब्रज बालक बिलोकी सब मोहे। जो होई कारी भारी घटा, विच विच चमके दमके छटा। ऊपर सरद चंद होई जैसे, सोहे रोहि नंदन तैसे। विकट बदन अरु बड्डे दंत, विकट भरकुटी दृग अग्नि बलवंत। तपत ताम्र से सिर रहु लसे, दिखी तब हलधर रंचक तरसे। पुनि सुधि आई तनक मुस्काई, दियो जो मुठी का मुंड बनाई। किरच किरच होए क्यों लीलार, मुख ते चली रुधिर की धार। धरियो परलंब ना कछु संभरियो, गिरी जस गिरत ब्रज को मारियो। अरुण नयन है हुए गयो, सांस छाड़त रिस रत्य। आए मरण आबेस वीर रस मेह मन मत्य। माँ बाहु बलभद्र अमित बल विक्रम धार्य। मुष्टि तोड़ी तिहि हिनी कोटि वज्रहु ते भारे। खल घात होत अघात इमी जनु पर्वत पर पबी परिब सिर फूटी। रुधिर धारा स्त्रव चित्कार करी मही परिच। कहूँ कुंडल मणि मुकुट मणि कहूँ विभूषण माल। राम विरोधे फल मिलियो परियो मृतक बेहाल। अंतरिक्षचारियों ने यह भी स्पष्ट देखा, प्रलंब के शीर से एक सुदीर्घ ज्योति निकली और श्री रोहिणी नंदन के अंगों में विलीन होगी। और जिस समय बलराम का नील सुंदर एवं गोप शिष्यों से मिलन हुआ, ओह कोई कैसे भर दे वाणी के क्षुद्र पात्र में उस अपरिसीम आनंद सिंधु में उठी हुई असंख्य उर्मियों को। मारियो जीवे तिमी प्रीति जुत मिलन ही करी चाव। प्रेम भरे चित आई अंक लाई पुनि पुनि मिलत। परिजात ग्रथित मालाओं से एवं राशि राशि अन्य स्वर्गीय कुसुमों से वन की धरा आच्छादित हो चुकी है। फिर भी सुरवृंदों के द्वारा रोहिणी नंदन के अभिषेक का स्तवन का विराम कहाँ हो रहा है? सुमन वर्षी झर लाई, साधु साधु कही शब्द पुनि, जस गाम ही सुख पाई, बार बार बहु विने जुत। अमर निकर बर अतिशय हर्षे, बल पर सुमन सुसुंदर बरसे। बोलो krishna भगवान जी की जय, यशोदा मैया के लाल की जय, नंद के गोपाल की जय।